नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं शुभम आ चुका हूं आज Honda X Blade one sixty का mileage test लेकर। और दोस्तों अभी क्या है कि मैं पेट्रोल पंप पे चल रहा हूं, पेट्रोल पूरा फुल कराऊंगा, tank full to tank full होने वाला है mileage test. और अराउंड पच्चीस टू तीस किलोमीटर के आसपास मैं इसको चलाऊंगा और उसके बाद मैं देखूंगा कि कितना पेट्रोल इसने कंज्यूम किया है। और कुछ चीज़ें इस बाइक के बारे में हम जानेंगे कि ये बाइक कैसी है चलने में, कैसा इसका इंजन है, कैसी ब्रेकिंग्स हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। और तो गाइस यहाँ पर टैंक फुल हो चुका है और नीचे वाली लेयर तक है, जो कि आपने देख लिया होगा, बाकी मैं फ़ोटो डाल दूंगा। और यहाँ पर ऑडोमीटर हो रखा है three thousand eighteen point four kilometre. अब मैं इसको यहाँ पर चलाता हूँ। तो दोस्तों आप में से ज़्यादातर लोग ये कहेंगे कि मैं पेट्रोल को फुल करके क्यों चला रहा हूँ। देखिए इसमें क्या है कि ये फ्यूल इंजेक्शन आया है बी एस सिक्स में, और आया क्या है अब तो लगभग काफ़ी टाइम हो गया है, लगभग डेढ़ साल हो चुके हैं कि अब जो है इसमें फ्यूल पंप आता है बी एस सिक्स बाइक्स में। और क्या है कि अगर आप पेट्रोल नहीं मेंटेन करके रखेंगे, खाली टैंक कर देंगे तो फ्यूल पंप जल सकता है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं जो इसमें पेट्रोल को फुल करके मैं चला रहा हूँ, और जो भी पेट्रोल कंज्यूम होगा उसके बाद मैं और फिलअप करूँगा और मैं एग्जैक्ट आपको बता पाऊँगा कि ये बाइक mileage कितना दे रही है। तो गाइस अभी क्या है कि हमारे साथ में पीलियन भी है। मेरा वेट अराउंड पचहत्तर केजी है, मेरे साथ में जो पीलियन है उसका weight around sixty to sixty five K G के आसपास में होगा। तो अराउंड हम ये कह सकते हैं one thirty five K G, one hundred thirty five K G के आसपास में इस पर वेट है। और इसको मैं एक आइडल स्पीड पे चलाऊंगा सिक्सटी टू सेवेंटी, बीच में थोड़ा सा खींचने की भी कोशिश करूंगा। बात आती है ये बाइक चलने में कैसी है। देखिए ये बाइक अदर कम्यूटर सेगमेंट की जैसे बाइक्स होती हैं उसी तरह ये फील कराती है, और हैंडलिंग काफ़ी एग्रेसिव है इसकी। ऐसा फील होता है कि जैसे हम कोई ऑफ रोडिंग वाली बाइक को चला रहे हैं, क्योंकि इसका हैंडल का डिज़ाइन कुछ वैसा रखा गया है, थोड़ा सा ऊपर की तरफ में इसका हैंडल है। रियर पर मोनोशॉक ऑब्जर्वर दिए गए हैं, फ्रंट पर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है। तो सस्पेंशन इसके ओवरऑल मुझे थोड़ा सा ठीक लगे, थोड़ा से गड्ढों पर भी ये बाइक गई तो ठीक लगी। वहीं जो रियर ब्रेक है वो थोड़ा सा टाइम लेती है, फ्रंट ब्रेक एग्रेसिव है, यानी कंट्रोलिंग अच्छी मिल जाती है इस बाइक की। जो स्मूथनेस है, आ, बहुत ज़्यादा रिफाइंड इंजन हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ मतलब का इसका इंजन जो है वो रिफाइन है। जो सीट है वो काफ़ी चौड़ी मिलती है, जिसकी वजह से क्या है कि आप थोड़ा सा लॉन्ग राइड भी कर सकते हो। बस हाँ, कुशन क्वालिटी थोड़ा सा और बेहतर की जा सकती थी तो अच्छा होता। होंडा अपनी बाइक्स में क्वालिटी के साथ में कोई भी समझौता नहीं करती है, क्वालिटी मेंटेन करके कंपनी रखती है। ये चीज़ काफ़ी अच्छी हो जाती है। फाइव थाउजेंड से सेवन थाउजेंड आर पी एम के बीच में मैं बाइक को चला रहा हूँ, इजीली चल रही है, मतलब कोई जर्किंग और कोई वाइब्रेशन ऐसा कुछ नहीं है। तो इसका यहाँ पर कंसोल पैनल है, ये काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो जाता है, आप चाहे धूप में हो छाँव में हो। जो गियर इंडिकेटर है, गियर इंडिकेटर की वजह से क्या है कि काफ़ी आसान हो जाता है कि आप किस गियर में चल रहे हैं। कई बार क्या होता है ना, ट्रैफिक में हम बदल रहे होते हैं गियर, तो उसमें थोड़ा सा ये हो जाता है कि समझ में नहीं आता है, तो ये थोड़ा सा इजी हो जाता है। कलर्स की बात करूँ तो अराउंड इसमें फोर कलर आ जाते हैं। Price one lakh eleven thousand एक शोरूम प्राइस स्टार्ट होता है इसका। ब्लू, रेड, ब्लैक और ये जो कलर मैं चला रहा हूँ यहाँ पर, ये ऑरेंज कलर आ जाता है यहाँ पर। कंपनी यहाँ पर कहती है कि वो साइलेंट स्टार्ट मोटर देती है, साइलेंट स्टार्ट मोटर तो देती है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि फिर भी अभी मैं जब इसको साठ या सत्तर किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे खींच रहा हूँ तो ये मतलब भर का इंजन आवाज़ करता है। देखिए, mileage निकालने के ट्रिक ये है कि अगर आप बाइक को आराम से चलाएं, अराउंड सिक्सटी या सिक्सटी फाइव या सेवेंटी मैक्सिमम, इससे ज़्यादा ना लेके जाए। बार बार क्लच और ब्रेक्स का अगर यूज़ करेंगे तो mileage गिरेगा। तो अगर कांस्टेंट स्पीड पे आप चलते हो तो mileage एक बेहतर निकाल सकते हो। कई बार क्या होता है, राइडर टू राइडर डिपेंड भी करता है। इसके अलावा दोस्तों क्या है कि आपको टाइम टू टाइम सर्विस कराते रहना चाहिए। पेट्रोल किस फ्यूल स्टेशन पे आप पेट्रोल डला रहे हो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, क्योंकि कई बार क्या है कि मिक्सचर मिलावटी पेट्रोल मिल जाता है जिससे mileage अच्छा नहीं आता है। कई बार क्या होता है कि पेट्रोल फुल नहीं मिलता है। फुल मतलब क्या है कि जो भी आप कैपेसिटी, जो भी आप पेट्रोल फिलअप करा रहे हो, जितने भी लीटर, उसमें पूरा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ये भी चीज़ें हो जाती हैं। टायर प्रेशर भी एक मेजर रोल निभाता है कि टायर प्रेशर एक्यूरेट है या नहीं है। इस तरह के कई सारी मेजर चीज़ें होती हैं जो आपको ध्यान में रखना होता है अच्छा mileage निकालने के लिए। होता क्या है, अमूमन हम अपनी डेली लाइफ में इन सब चीज़ों का ध्यान नहीं देते हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं mileage में फ़र्क आता है।
सो गाइस, अब फाइनली हमारी राइड हो चुकी है कंप्लीट और मैं अपने पॉइंट पे आ गया हूँ जहाँ मैं हमेशा, जो लोग मुझे फॉलो करते हैं, जैसे मैं पेट्रोल हमेशा अपने लोकेशन पे आके पेट्रोल फिलअप कराता हूँ। अपने लोकेशन पे आके पेट्रोल इसलिए फिलअप कराता हूँ क्योंकि कई बार क्या है कि पेट्रोल पंप पे सही से फ्यूल नहीं मिलता, तो इसलिए मेरे पास मेज़र करने के लिए इक्विपमेंट है, उससे मैं मेज़र करके पेट्रोल डालता हूँ। चलाना स्टार्ट किया था three thousand eighteen point four kilometre पे और ये अभी चली है three thousand forty seven point five, यानी around twenty nine kilometre, twenty nine point one kilometre इसको हमने चलाया है। अब इसमें हम पेट्रोल फिलअप करते हैं कि इसमें कितना पेट्रोल आता है, फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये कितना mileage दी है। सो गाइस क्या है कि वो थोड़ा सा ये नीचे एक लेयर है, अगर आपको समझ में आ रही हो, उससे थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर पेट्रोल डाला था। ये इक्विपमेंट है और इसमें पाँच सौ एम एल पेट्रोल आ रखा है। ये यहाँ तक पाँच सौ एम एल पेट्रोल आ रखा है। अब इसमें पेट्रोल हम डालते हैं, डालो थोड़ा सा, थोड़ा सा और आएगा, हंड्रेड एम एल के आसपास और दो, hundred M L, hundred M L उठाओ जरा देखें, पूरा हंड्रेड एम एल डाल दो। हाँ अब ठीक है। सो गाइस क्या है कि ये पेट्रोल उस समय मैंने ऐसे मेज़र करके यहाँ पे देखा था तो ये टच कर रहा था यहाँ तक, तो आ, पेट्रोल यहाँ पर आ चुका है six hundred M L around. ये मुझे mileage दी है forty eight point five K M P L का। और दोस्तों इसको क्या है कि मैंने खींच के चलाया है और अभी सिर्फ इसकी एक ही सर्विस हुई है, तो ये चीज़ हो जाती है। Forty eight point five K M P L का mileage मेरे हिसाब से अच्छा दे रही है, क्योंकि इसको मैंने ज़्यादातर seventy to seventy five K M P H की स्पीड पे ही चलाया है। दूसरी चीज़ है कि मेरे साथ में पीलियन भी था, तो अराउंड फोर्टी नाइन या फोर्टी एट का mileage one sixty C C के हिसाब से बहुत सही ये दे रही है। आपको कैसा लगता है ये mileage, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और जो लोग इस बाइक को चला रहे हैं उनको कितना mileage मिल रहा है वो भी ज़रूर हमें बताएं। सो I दोस्तों ये वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आए वीडियो को कर सकते हैं लाइक, और चैनल पर पहली बार है चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।